जय हिंद, सभी फौजी भाइयों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट चल रहा है जी के जी एस का, तो आप लोग जुड़ जाएगा, सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे दोस्तों इसका आंसर करना है कि दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास के स्थल को क्या कहा जाता है। आपको इसका आंसर करना है दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास के स्थल को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर बनेगा option C. Option C correct answer होगा पंपास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली शहर की स्थापना की थी। दिल्ली शहर की स्थापना किसने की थी? आपको इसका आंसर करना है। आप लोग इसका आंसर करेंगे दिल्ली शहर की स्थापना किसने की थी? तुगलक ने, तोमर ने, लोधी ने या फिर गुलाम ने, या फिर गुलाम ने। तो राइट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन बी, तोमर वंश के द्वारा जो कि दिल्ली शहर की स्थापना की गई थी। तोमर जो कि आपके <clears throat> वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है? तो अनंगपाल को माना जाता है, जो कि किस कौन से संबंधित थे? तो आपके तोमर वंश से संबंधित थे, तोमर वंश से संबंधित थे, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? When is world environment day celebrate? आपको इसका आंसर करना है चार जून, छः जून, आठ जून या फिर पाँच जून को, या फिर पाँच जून को। सभी को पता है ऑप्शन जो कि आपका डी करेक्ट आंसर होगा, पाँच जून को जो कि क्या मनाया जाता है? विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व में सबसे लंबी नदी कौन सी है? विश्व में लंबी नदी सबसे लंबी आपकी कौन सी है? Which is the largest river in the world? विश्व में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा, नील नदी, सोन या इनमें से कोई नहीं। गंगा नदी, नील नदी, सोन नदी। तो सभी को पता होगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या होगा? करेक्ट आंसर बनेगा, जो कि आपकी नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिपुलेखा दर्रा किस राज्य में स्थित है? लिपुलेख दर्रा जो कि किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, सिक्किम, उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश, या फिर हिमाचल प्रदेश। तो करेक्ट आंसर बनेगा Uttarakhand. Option C correct answer होगा। लिपुलेख दर्रा जो कि आपके उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? अमेरिका का, फ्रांस का, पुर्तगाली या फिर रूस का, या फिर रूस का। आप सभी को पता होगा कि वास्को डी गामा ने जो कि आपके भारत की समुद्री मार्ग की खोज की थी। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? पुर्तगाली। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ, क्वेश्चन नंबर आपका सात, एयर इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? एयर इंडिया का जो कि आपका हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? Where is the headquarter of Air India located? Chennai, Lucknow, Delhi या फिर कोलकाता? या फिर कोलकाता। तो करेक्ट आंसर बनेगा नई दिल्ली, आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? कांडला बंदरगाह, तूतीकोरिन या फिर मुंबई या फिर विशाखापट्टनम बंदरगाह? विशाखापट्टनम बंदरगाह। तो करेक्ट आंसर बनेगा मुंबई बंदरगाह, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन कृषि से संबंधित नहीं है? निम्न में से कौन कृषि से संबंधित नहीं है? पीली क्रांति, कृष्ण क्रांति, श्वेत क्रांति या फिर हरित क्रांति? या फिर हरित क्रांति। तो करेक्ट आंसर बनेगा कृष्ण क्रांति, जो कि आपकी, जो कि कृषि से संबंधित नहीं है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक किस बौद्ध भिक्षु से प्रभावित हुए थे? अशोक किस बौद्ध भिक्षु से प्रभावित हुए थे? नरहरि, गौतम बुद्ध, उपगुप्त या इनमें से कोई नहीं? या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग याद रखेंगे उपगुप्त, यानी कि ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आप अशोक जो कि आपके, जो कि उपगुप्त से प्रभावित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मुगल बादशाह अनपढ़ था? कौन सा मुगल बादशाह अनपढ़ था? जहांगीर, बाबर, औरंगजेब या इनमें से कोई नहीं। तो सभी का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो कौन था जो कि अनपढ़? तो राइट आंसर आपका बनेगा अकबर। अकबर जो कि आपके ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहर अमृतसर, शहर अमृतसर की स्थापना किसने की? शहर अमृतसर की स्थापना किसने की? गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु अमरदास या इनमें से कोई नहीं? या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर बनेगा गुरु रामदास, जो कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। शहर अमृतसर की स्थापना जो कि गुरु रामदास ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हैदराबाद में चार मीनार किसने स्थापित किया? हैदराबाद में चार मीनार किसने स्थापित किया? कुलू कुतुब, कुली कुतुब शाह, अबुल फजल, सिराजुद्दौला या इनमें से कोई नहीं? या इनमें से कोई नहीं। तो आपका बहुत सा प्यारा सा आंसर होगा कुली कुतुब शाह, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। कब किया था? तो पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इक्यानवे में, आप लोग याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेल दिवस कब मनाया जाता है? खेल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च, 26 जून, 8 अक्टूबर या फिर 29 अगस्त को। तो 29 अगस्त को खोल खेल दिवस मनाया जाता है। उनतीस दिवस, उनतीस अगस्त को जो कि आपका खेल दिवस मनाया जाता है। किसके जन्म दिवस पे? तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पे जो कि आपका खेल दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादक राज्य कौन सा है? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश या फिर कर्नाटका, या फिर कर्नाटका। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका Karnataka, option D. Option D आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट सेशन की तरफ। नेक्स्ट सेशन आपका है सामान्य विज्ञान का। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आप लोग इसका आंसर करेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किसका उपयोग भारी मशीनों के स्नेहक के रूप में किया जाता है? भारी मशीनों के स्नेहक रूप में किया जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ग्रेफाइट, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन अठारह कैरेट शुद्ध, अठारह कैरेट सोने में शुद्ध सोने का अनुपात क्या है? अठारह कैरेट में सोने का जो कि अनुपात आपको बताना है, साठ प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत या पचासी या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपसे बात की जाए तो शुद्ध सोना तो चौबीस कैरेट का होता है, लेकिन अठारह पर जो कि आपका जो अठारह कैरेट का सोना आता है कैरेट का, उसमें सोने का आपको बताना है, तो कितना होगा आपका ऑप्शन बी, पचहत्तर परसेंट जो कि आपका उसमें सोना होगा, पचहत्तर परसेंट जो कि आपका उसमें सोना होगा। चलते बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग, किसका उपयोग स्मोक बम बनाने में किया जाता है? स्मोक बम बनाने में किया जाता है सल्फर का, फास्फोरस, कार्बन का या फिर हाइड्रोजन का, या फिर हाइड्रोजन का। तो दोस्तों क्या होगा, आप लोग याद रखेंगे स्मोक बम जो कि बनाने में किसका उपयोग किया जाता है, तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका फास्फोरस का, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है? पौधे के किस भाग को केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है? पत्तियां, पुंकेसर, स्टाइला और सिस्टमा या फिर आपका यहाँ से सेप्लस, सेप्लस। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका यहाँ पे option C, option C stylus और सिस्टमा। कुछ दोस्त हमारे यहाँ पे ऑप्शन बी देंगे, लेकिन बी आपका गलत होगा, बी आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा, आपका यहाँ पे होगा स्टाइला और सिस्टमा, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, आप लोग इसका आंसर करेंगे, हरे पौधे किसकी उपस्थिति में भोजन बनाते हैं? हरे पौधे किसकी उपस्थिति में भोजन बनाते हैं? प्रकाश, उष्ण, अंधेरा या फिर खनिज लवण। तो करेक्ट आंसर आप सभी को बना होगा ऑप्शन ए, लाइट, यानी कि प्रकाश की उपस्थिति में जो कि भोजन बनाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि आलू किसका संशोधित रूप है?
आलू किसका संशोधित रूप यानी उत्पादन है? तना का, फूल का, पत्ती का या फिर जड़ का, या फिर जड़ का। तो आप लोगों ने याद रखना है तना, तना यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन क्या होगा आपका? ए करेक्ट आंसर होगा, तना स्टेम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु चार घटकों से बनी होती है? निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु चार घटकों से बनी होती है? सोल्डर, नाइक्रोम, मंगनीन या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा, जो कि नाइक्रोम चार जो कि मिश्र धातुओं से बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसे द्रव सोना कहा जाता है? किसे द्रव सोना कहा जाता है? बेंजीन को, पेट्रोलियम को, पानी को या फिर पारा को। तो सभी का राइट आंसर होगा option B. Option B petroleum is the right answer. Next question, herpes, herpes किस अंग को प्रभावित करता है? हर्पीज किस अंग को प्रभावित करता है? त्वचा को, आंख को, तंत्रिका तंत्र को या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर बनेगा आपका यहाँ पे त्वचा को, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। स्किन को जो कि हर्पीज जो कि किस अंग को प्रभावित करता है? तो त्वचा को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है इनमें से बताना है आपको। पारा, पानी, चमड़ा या फिर बेंजीन, या फिर बेंजीन। तो करेक्ट आंसर होगा पारा, यानी कि mercury, option A correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वस्तु अधिकतम वजन का भार देती है। एक वस्तु अधिकतम वजन का भार देती है वायु में, पानी में, हाइड्रोजन या फिर निर्वात में, या फिर निर्वात में। तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, निर्वात में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, लंबाई की सबसे छोटी इकाई है। लंबाई की सबसे छोटी इकाई क्या है? माइक्रॉन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम या फिर फ्रेमीमीटर, या फिर फ्रेमीमीटर। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? जो कि आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा फ्रेमीमीटर, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। दस की पावर माइनस पंद्रह, आप लोग याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन है अट्ठाईस, यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? जूल, वाट, न्यूटन सेकेंड या फिर जूल सेकेंड, जूल सेकेंड। तो राइट आंसर बनेगा वाट। वाट आपका करेक्ट आंसर होगा, वाट आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा ऊतक का उदाहरण है? निम्न में से कौन ऊतक का उदाहरण है? दिमाग, रक्त, यकृत या फिर पेट या फिर पेड़। तो राइट आंसर होगा रक्त, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बनेगा। ऑप्शन बी मेरे दोस्तों राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी यानी क्वेश्चन नंबर तीस, लार किसके पाचन में मदद करता है? यह क्वेश्चन आपका होमवर्क का है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर कर लीजिएगा और दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।